गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सभी लोग। Fantasy Talent HuB YouTube channel में आप सभी लोगों का स्वागत है। इस वीडियो में हम कवर करेंगे JAB और JIB के बीच होने वाले Brescia T-10 के मैच नंबर 10 को। दोस्तों डीपली इन्फॉर्मेशन आपको प्रोवाइड कराने वाला हूं, जिससे आप एक बेहतरीन कॉम्बिनेशन तैयार कर पाएंगे। तो वीडियो को शुरू से लेकर आखिर तक ध्यान से देखिएगा, जिससे आपको आसानी हो जाए टीम तैयार करने में। तो चलिए दोस्तों शुरुआत करते हैं। लेकिन सबसे पहले अगर अभी तक आप लोगों ने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, साथ ही दोस्तों बेल आइकन पर प्रेस करना मत भूलिएगा, जिससे आने वाली वीडियोज़ के नोटिफिकेशन आप लोगों को मिल सके। और दोस्तों जो हमारा फाइनल अपडेट है वो आपको मिलेगा हमारे Telegram चैनल पे। तो क्या करिएगा, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाना, जो पहला लिंक है इस पर क्लिक करके आप Telegram पर हमें ज्वाइन कर सकते हो, या फिर आप चाहो तो सीधे सर्च भी कर सकते हो। इसके लिए आपको करना क्या होगा, Telegram ओपन करें, सर्च ऑप्शन पे जाएं और यहाँ पर आपको लिखना होगा कैपिटल में FTH877। जैसे ही आप ये लिखोगे आपको हमारा चैनल मिल जाएगा, जहां पर लगभग पच्चीस हज़ार के आसपास आपको लोग मिल जाएंगे। दोस्तों हालांकि कुछ फेक चैनल भी आपको यहाँ पर मिलेंगे, इनसे बचिएगा। और अगर आप इनके पास जाएंगे तो हो सकता है कि आपसे पैसे की मांग करें, तो उम्मीद करूंगा कि आप लोग सही चैनल को ही ज्वाइन करने वाले हैं। अब दोस्तों बात कर लेते हैं इस मैच के बारे में। मैच है JIB और J I J A B और JIB के बीच में। सबसे पहले दोस्तों अगर ग्राउंड के बारे में चर्चा करें तो दोस्तों ग्राउंड के बारे में हमेशा हर वीडियो में आपको बताता आया हूं कि खेत में मैचेस होते हैं, ये सभी को पता है। मैटिन पर मैचेस खिलाए जाते हैं, मतलब आर्टिफिशियल विकेट है। लेकिन लेकिन दोस्तों देखने वाली बात क्या है कि इस विकेट के ऊपर टोटल जो 16 मैचेस खेले गए उनमें से 11 बार पहले बैटिंग करने वाली टीम ने मैच को विन किया। मतलब ये जो Brescia T-10 चल रहा है, यहाँ पर जो टीम पहले बैटिंग कर रही है ना वो ज़्यादा बेहतर परफॉर्मेंस करके हमें दे रही है। और पहली पारी का जो एवरेज स्कोर है वो लगभग 120 के आसपास है, तो इससे भी आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि पहले बैटिंग करने वाली टीम को फ़ायदा यहाँ पर मिल रहा है। अब हम बात करते हैं दोनों टीमों के हेड टू हेड परफॉर्मेंस के बारे में। सबसे पहले जो आखिरी मैच इन दोनों टीमों ने खेला था उस पर हम डिस्कशन करेंगे। तो JIB ने 128 का स्कोर किया था, JAB ने 74 किया। पहले बैटिंग करते हो आप यहाँ पे देखो 100 रन का स्कोर है, यहाँ पर भी दोस्तों 143 है, यहाँ पर पंचानवे है, तो यहाँ पर भी आपको पंचानवे का स्कोर नजर आएगा। मतलब जो टीम पहले बैटिंग कर रही है ना वो कमाल तो कर रही है। तो इस पहले मैच में सबसे पहला जो नाम है दोस्तों वो है निसार अहमद बत्तीस रनों के साथ में। ये विकेट कीपर है। मोहम्मद रिजवान ने 24 का स्कोर किया था, हसन अहमद ने 15 रनों का स्कोर किया, जनाका वास दोस्तों 4 विकेट है। ये प्लेयर अभी बेंच पर है, अगर खेलता है तो इस पर जीएल में आपको नजर रखनी है, आप इन्हें अपना वाइस कैप्टन या कैप्टन ट्राई कर सकते हो जीएल के अंदर। फिर इसके बाद चरिता फर्नांडो 2 विकेट है और निसार अहमद के खाते में 1 विकेट था। तो दूसरी तरफ जाहिद अली 13, वसीम अहमद 12 रन और 2 विकेट हैं और बी सिंह ने एक दो विकेट निकालकर अपनी टीम को दिए। फिर इसके नीचे आप आएंगे तो जनाका वास का नाम आपको फिर से नजर आएगा। दोस्तों ये एक कॉमन नाम आपके सामने आया है। फिर निसार अहमद 41 एक बार फिर से आपको नजर आएंगे, यहाँ पर 32 रन किए थे। फिर हसन अहमद यहाँ पर भी हैं, यहाँ पर भी मौजूद हैं और फ़हीम नासिर ने 2 विकेट निकाले थे। तो इसके बाद दोस्तों दूसरी तरफ देखें तो वसीम अहमद का नाम आपको फिर से नजर आएगा। जाहिद अली ने यहाँ पर 11 किया और मोहम्मद अफजल ने 11 रनों का स्कोर किया था not out. इसके नीचे फिर है दोस्तों फ़हीम नासिर फिर से मौजूद है, यहाँ पे यहाँ पर बैट से मौजूद है। निसार अहमद का नाम फिर से है दोस्तों 28 रनों के साथ में।
हसन अहमद एक बार फिर से 16 रन है और रुखसार अहमद के दो विकेट है और गुलाम फरीद ने एक विकेट निकाला। तो दूसरी तरफ है जाहिद अली बत्तीस रन प्लस दो विकेट, वसीम अहमद 22 रन और एन अहमद ने यहाँ पर 15 रनों का स्कोर किया। इसके नीचे अदनान अली हैं दोस्तों 19 रनों के साथ में, नईम अहमद ने चार रनों का स्कोर किया और वसीम अहमद ने एक विकेट निकाला। सभी मैचेस में आपको वसीम अहमद का नाम नज़र आएगा। और इसके बाद दूसरी तरफ आप देखोगे एस नवाज़ ने, शाहरुख नवाज़ ने जिन्होंने चौवन रनों का स्कोर किया था, हसीब अहमद ने बाईस रन किया। एक दोस्तों आपको यह हसीब अहमद का नाम सभी जगह नजर आया होगा, इन्हें आप जीएल में ट्राई करना। पिछले मैच में क्या हुआ था वो मैं आपको आगे बताने वाला हूं। और इसके नीचे आप आएंगे तो यहाँ पर आपको मिलेगा नसीम अहमद का नाम, जिन्होंने तेरह रनों का स्कोर किया। तो ये वो प्लेयर है जो कि बार बार परफॉर्मेंस कर रहे हैं। जब ये दोनों टीमें आमने सामने होती हैं तो जो कॉमन पिक है उनको अपनी टीम में ज़रूर जगह दीजिएगा, खासतौर से जीएल के अंदर। अब यहाँ पर हम बात करते हैं सबसे पहले JAB की टीम के बारे में। JAB की जो टीम है इसमें पहला नाम है अदनान अली का। अदनान अली 11 और 14 रनों का स्कोर किया है। इसके पहले भी अगर आप देखोगे तो 21, 19, 7, 5, मतलब एक एवरेज स्कोर 10 से लेकर 20 तक का ये आपको करके दे जाते हैं। इनका जो एवरेज है वो भी दोस्तों लगभग 13 का है। दो मैच खेले हैं, एक बार ड्रीम टीम में जगह बनाई है और जो एवरेज पॉइंट है वो 19 के आसपास है। फिर दूसरे नंबर पर नाम है फरहाद अली का। फरहाद अली दोस्तों इन्होंने काफ़ी हद तक अच्छा खेला है, बैटिंग सेक्शन में आपको नजर आएंगे। आपको एक ऑप्शन दूंगा, या तो आप फरहाद अली को टीम में रखिएगा या फिर एक आपको प्लेयर मिलेगा बैटिंग सेक्शन में, यहाँ पे जो आपको कॉमन नाम दिखा था उसका जो नाम है हसीब अहमद का, या फिर आप इन्हें अपनी टीम में रखिएगा, क्योंकि दोस्तों ये भी आपको नंबर चार पर बैटिंग करते हुए दिखेंगे और नंबर चार तक अगर बैटिंग जाती है तो ये आपके लिए अच्छे पिक बन सकते हैं। यहाँ पर देखिएगा अस्सी रनों का स्कोर इनका टोटल है, जिसमें बीस का एवरेज है और दो पारियों में एक विकेट इनके खाते में शामिल है। दोनों बार ड्रीम टीम में जगह बनाई है और एवरेज पॉइंट है लगभग चालीस के ऊपर। इसके बाद नंबर तीन पर है नईम अहमद जो कि विकेट कीपर है और हालांकि अभी विकेट कीपर में आपके पास चॉइस नहीं है, एकमात्र विकेट कीपर आपको यही मिलेंगे, तो आप इन्हें टीम में रख लीजिएगा। चौदह का एवरेज है और उनचास इनका हाईएस्ट स्कोर है। हालांकि अभी तक ड्रीम टीम में जगह नहीं बन पाई है, लेकिन इस मैच में बन जाएगी। इसके बाद जाहिद अली हैं। जाहिद अली ने छोटे छोटे स्कोर किए हैं, लेकिन हर बार दोस्तों टॉप परफॉर्मर में जगह बनाई है इस टीम के खिलाफ। लेकिन हमारे पास इस मैच में और भी ज़्यादा बेहतर प्लेयर जुड़ चुके हैं जिनको हम अभी अपनी टीम में जगह देंगे। इन्हें आप अपनी जीएल वाली टीम में जगह देना। हालांकि दोस्तों दो मैच खेलें, विकेट नहीं निकाल पाए, टोटल छः विकेट खाते में और दस का एवरेज इनके आप देख सकते हो। दोनों मैचेस में ड्रीम टीम में जगह नहीं बनी है इनकी। फिर अगला नाम है वसीम अहमद का। दोस्तों वसीम अहमद अभी आपने ऊपर देखा होगा, हर एक मैच में इन्होंने जगह बनाई थी अपने टॉप परफॉर्मर में, साथ में विकेट निकाले हैं। छः पारियों में चार विकेट इनके खाते में रिसेंटली शामिल है और 18 का एवरेज इनका है। फिर इसके बाद दोस्तों अगर हम यहाँ पे बात करें, दो में से एक बार इन्होंने ड्रीम टीम में जगह बनाई है और इकतीस इनका एवरेज पॉइंट है। फिर आते हैं दोस्तों हसीब अब्दुल।
हसीब अब्दुल का नाम आपको नजर आएगा दोस्तों पिछले दो मैचेस में कमाल करते हुए में। यहाँ पे आप देखोगे दो मैचेस में तीन विकेट निकाले हैं और नौ का एवरेज है बैटिंग से, दस विकेट अभी तक निकाल चुके हैं सात पारियों में। पचास एवरेज पॉइंट है, दोनों बार ड्रीम टीम में जगह बनाई है। वाइस कैप्टनसी के अच्छे ऑप्शन है। हालांकि इस मैच में आप चाहो तो वसीम अहमद को भी अपना वाइस कैप्टन ट्राई कर सकते हो। फिर यहाँ से रहीम कुरैशी हैं दोस्तों, दो मैचेस एक विकेट इनके खाते में शामिल है। टोटल अभी तक इन्हें एक ही विकेट मिल पाया है और एक ही बार इन्होंने ड्रीम टीम में जगह बनाई है। फिर दोस्तों यहाँ से मोहम्मद अफजल हैं। मोहम्मद अफजल एक विकेट इनके खाते में शामिल है और आपको जब बॉलिंग सेक्शन में जाओगे तो वहाँ पर ज़्यादा चॉइसेस है नहीं, तो मोहम्मद अफजल वैसे भी आपकी टीम में जगह बना लेंगे। ओसामा मुनीर है, बैटिंग करते हैं और 12 रनों का स्कोर किया है अभी तक और दोस्तों 12 रन काफ़ी नहीं है अभी हमारी टीम में जगह बनाने के लिए। जसपिंदर सिंह दो मैच एक विकेट इनके खाते में शामिल है, 18 एवरेज पॉइंट है और एक बार इन्होंने ड्रीम टीम में जगह बनाई है। इसके बाद लास्ट में है यूसुफ मकसूद। दोस्तों यूसुफ मकसूद ने एक मैच में गेंदबाजी की है जिसमें इन्हें विकेट नहीं मिल पाया। बाकी अगर दोस्तों इन्हें गेंदबाजी कराई जाती है तो एक अलग बात है। अब यहाँ से हम देखते हैं कि कौन से प्लेयर को कितनी गेंदबाजी मिल रही है। तो जो हमारे कंप्लीट ओवर करने वाले प्लेयर है उसमें एक नाम है अफजल मोहम्मद का, ये आपको बॉलिंग सेक्शन में मिल जाएंगे, ये अपने ओवर्स को कंप्लीट कर रहे हैं। इसके अलावा दोस्तों राहिम कुरैशी अपने ओवर्स कंप्लीट कर रहे हैं और डेथ में भी गेंदबाजी कर रहे हैं। वसीम अहमद ने डेथ ओवर्स में गेंदबाजी की है और जसपिंदर सिंह ने भी डेथ ओवर्स में गेंदबाजी की हुई है। दोस्तों ये कुछ बेंच के प्लेयर हैं, इन पर आप फोकस करके चलिएगा, इसका आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। अब यहाँ से हम बात कर लेते हैं जो दूसरी टीम है उसके बारे में। दोस्तों जिन लोगों ने वीडियो को लाइक नहीं किया, सबसे पहले वीडियो को लाइक कर दो यार, शेयर कर दो, मेहनत लगती है किसी भी काम में और अगर आप लोग सपोर्ट नहीं करोगे तो मज़ा कैसे आएगा। तो वीडियो को लाइक और शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा। अब यहाँ से हम बात करते हैं JIB, थोड़ी स्ट्रॉन्ग टीम है। शुरुआत ही दोस्तों निसार अहमद से हुई है जो कि लगातार बेहतर कर रहे हैं। 24 का एवरेज है इनका और 31 एवरेज पॉइंट है, दो बार ड्रीम टीम में जगह बना चुके हैं। इसके बाद फ़हीम नज़ीर है दोस्तों, ये कंफर्म पिक है। कौन कौन से? निसार अहमद और फ़हीम नज़ीर, ये आपके कैप्टनसी के लिए भी चॉइस है। हालांकि अभी तक विकेट नहीं मिला इन्हें, लेकिन बैटिंग से ही इतना कमाल कर दिया कि कैप्टन का काम करेंगे, जबकि ऑलराउंडर है। और बयालीस का एवरेज है, ग्यारह विकेट इनके खाते में शामिल हैं, दोनों बार ड्रीम टीम में जगह बनाई और 108 इनका एवरेज पॉइंट है। फिर है दोस्तों शाहरुख नवाज, ये भी बैटिंग ज़बरदस्त कर रहे हैं। आप देखोगे 20 से कम का स्कोर अभी तक नहीं किया है। अब पिछले मैच में क्या हुआ था दोस्तों, जो मैं अभी आपको ऊपर बता रहा था, हमसे एक मिस्टेक हुई, वो ये कि हमने हसन अहमद को टीम में रखा क्योंकि ये अच्छे प्लेयर हैं। इकतीस का एवरेज देख के हमने इन्हें टीम में तो रख लिया, लेकिन इनकी बैटिंग ही नहीं आ पाई, आपने देखा होगा। हालांकि इस टीम के खिलाफ खेलते हुए, मतलब सामने वाली टीम के खिलाफ खेलते हुए हर बार इन्होंने टॉप परफॉर्मर में जगह बनाई तो है, लेकिन अब किस भरोसे पर हम इन्हें टीम पर रखें कि टॉप ऑर्डर बहुत ज़बरदस्त है। ये तीनों बहुत कमाल कर रहे हैं। ऐसे में अभी इन पर रिस्क हम सिर्फ जीएल के अंदर ही ले सकते हैं, तो अगर आपको रिस्क लेना है इन पे तो ग्रैंड लीग में लीजिएगा। और अभी एक बार ड्रीम टीम में जगह बना पाएँ क्योंकि एक ही बार खेलने का मौका मिला है। इसके बाद अगला नाम है मोहम्मद रिजवान। मोहम्मद रिजवान, इनको टीम में रखने की ज़रूरत आपको रहेगी नहीं और अभी तक वैसे ड्रीम टीम में जगह नहीं बना पाए क्योंकि परफॉर्मेंस करने का मौका तो मिले। फिर इसके बाद मोहम्मद इमरान है।
मोहम्मद इमरान गेंदबाजी कर रहे हैं, आप गेंदबाजी के लिए ट्राई कर सकते हो। यहाँ पर आप थोड़ा सा चेंजेस कर सकते हो। ऑलराउंडर सेक्शन में आपके पास ऑप्शन है कि आप बदलाव कर सकें। इनके खाते में 20 का एवरेज और 28 विकेट शामिल है। एक बार ड्रीम टीम में इन्होंने जगह बनाई है। फिर दोस्तों गुलाम फरीद, अभी तक गेंदबाजी बहुत अच्छी रही है, तीन मैचेस में चार विकेट निकाल चुके हैं। ओवरऑल अगर आप देखोगे तो इनके खाते में छः विकेट शामिल है। फिर इसके बाद दोस्तों दो बार इन्होंने ड्रीम टीम में जगह बनाई और छप्पन इनका एवरेज पॉइंट है, ठीक है। फिर अगला नाम है दोस्तों सादत अली का। सादत अली आठ का एवरेज है, पिछले तीन मैचेस में एक ही बार बैटिंग करने का मौका मिला है, इसीलिए ड्रीम टीम में इनकी जगह नहीं बन पाई है। और इसके बाद दोस्तों रुखसार अहमद, इन्होंने गेंदबाजी अच्छी की है, दो मैच खेले हैं, दोनों में विकेट निकाले हैं, आप इन्हें अपनी टीम में जगह दे सकते हैं। सोलह विकेट इनके खाते में शामिल है। और इसके बाद दोस्तों सैंतीस इनका एवरेज पॉइंट है। फैज़ल शब्बीर की अगर बात की जाए तो इनके खाते में चार विकेट शामिल हैं और पिछले दो मैचेस में तीन विकेट ये निकाल चुके हैं। और लास्ट में है मुबशर हुसैन, ये टोटल चार विकेट निकाल चुके हैं। और दोस्तों अभी देखा जाए तो आपके पास टॉप ऑर्डर बहुत बेहतर है, गेंदबाजी अच्छी है, तो अभी के लिए हम थोड़ा सा इन्हें अवॉइड करके चल सकते हैं। कंप्लीट गेंदबाजी कर रहे हैं मोहम्मद इमरान, छः ओवर कंप्लीट किए हैं। इसके अलावा बाकी जो गेंदबाज हैं इनसे कभी कभार एक ओवर की गेंदबाजी करा ली जाती है और कुछ प्लेयर ऐसे हैं जिनसे ओवर कंप्लीट कराए गए हैं। यहाँ से गुलाम फरीद डेथ में जा रहे हैं, रुखसार अहमद डेथ में कर रहे हैं और हसन अली डेथ में गेंदबाजी कर रहे हैं। ये कुछ बेंच के प्लेयर हैं, इनका आप स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा जो आपके काम आएंगे। अब यहाँ से कैप्टन और vice captain F Naseer, S Nawaz और इसके बाद दोस्तों एक और प्लेयर है आपके पास में एच अब्दुल, जिन्हें आप अपना कैप्टन वाइस कैप्टन बना सकते हैं। एन अहमद और वसीम अहमद, जिन्हें हम अपने जीएल में या फिर स्मॉल लीग में भी पिक कर सकते हैं डिफरेंशियल के तौर पर। जो हमारा टीम कॉम्बिनेशन है सीधे उस पर नज़र डालते हैं तो दोस्तों हमारी जो टीम है वो आपके सामने ये मौजूद है। एन अहमद आपके विकेट कीपर के तौर पर है, फिर यहाँ से शाहरुख नवाज़ हैं, एन अहमद को टीम में रखा है, निसार अहमद है। अब दोस्तों अगर आप यहाँ पे चाहो रिस्क लेना तो यहाँ पे एक हसन अहमद जो है उन्हें आप जीएल में रखिएगा। बाकी एफ अली अच्छा कर रहे हैं तो अभी हम इनके साथ में जाना पसंद करेंगे। कैप्टन एफ नज़ीर है, वाइस कैप्टन हसीब अब्दुल को बनाया है। वसीम अहमद और जी फरीद यहाँ पर मौजूद है, रुखसार अहमद, एफ शब्बीर है और एम अफजल को हमने अपनी टीम में जगह दी है। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ कि आप लोगों को मेरा वीडियो पसंद आया होगा। अगर अच्छा लगा है तो लाइक शेयर कमेंट कर दीजिएगा। आने वाली वीडियोज़ में आप लोगों से मेरी फिर मुलाकात होगी, तब तक के लिए दोस्तों बाय।